इंदौर की चंदानगर पुलिस ने गुमास्ता नगर में बर्तन व्यापारी की यहाँ हुई लगभग 80 लाख की सनसनीखेज चोरी का खुलासा करते हुए फरियादी की पत्नी के भाई सहित अन्य एक साथी को गिरफ्तार किया है और साथ ही फरियादी की पत्नी के पास से पिचासी लाख रुपए के सोने के जेवरात सहित नकदी बरामद की है।
दरअसल कुछ दिन पहले चंदनगर थाना क्षेत्र में रहने वाले बर्तन व्यापारी के घर में करीब 80 लाख रुपए की चोरी हो गई थी, जिस पर चंदनगर थाना प्रभारी द्वारा करीब तीन थाने के खुफिया टीम को शामिल कर लगाया गया था। करीब 200 सीसीटीवी कैमरे खंगालने के बाद कैमरे में दो व्यक्ति हाथ में हेलमेट लिए हुए फरियादी के घर के कुछ दूर पर ऑटो खड़ा कर पैदल घर में घुसते हुए एवं वारदात को अंजाम देकर बाहर निकलकर कुछ दूर चलकर ऑटो से जाते हुए दिखे। पूछताछ में पाया गया कि फरियादी की पत्नी का भाई वैभव एक्टिवा से ही फरियादी के घर आता था। उसके बाद चंदनगर पुलिस ने फरियादी की पत्नी के भाई वैभव पर नजर रखना शुरू कर दी, जिसमें वैभव का हड़बड़ाना स्पष्ट सामने आया। कल चंदनगर पुलिस द्वारा मास्टरमाइंड बहुरानी के भाई वैभव को लेकर आए एवं उसके बताए अनुसार उसकी दुकान पर काम करने वाले उसके साथी अरबाज को पुलिस हिरासत में लेकर पूछताछ की गई तो वैभव ने चोरी की बात कबूल की और साथ ही उसने बताया कि उसने अपनी बहन के कहने पर चोरी के साथ ही आरोपी ने यह भी बताया कि बहन ने ही वारदात वाले दिन उसे बताया था कि घर पर कोई नहीं है, तुम घर में से सोना एवं रुपए चुरा कर ले जाओ। बताया जा रहा है कि फरियादी की पत्नी जितनी को भी अधिक जेवर और संपत्ति देने से नाराज थी, इसी को लेकर उसने अपने भाई से चोरी करवाई। आरोपी वैभव व उसके साथी के बताए अनुसार दोनों से लगभग एक किलो 600 ग्राम सोने के आभूषण, 40 ग्राम डायमंड के आभूषण, 600 ग्राम चांदी के आभूषण व नकदी करीब बीस हजार रुपये जब्त किए हैं। प्रकरण में मास्टरमाइंड बहुरानी फरियादी की पत्नी माधुरी को भी धारा 120 बी भादवी के तहत उक्त प्रकरण में आरोपी बनाया गया है, जिसके विरुद्ध वैधानिक कार्रवाई की जा रही है। इंदौर से हार्दिक प्रजापत की रिपोर्ट।